हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel electrical GNP पे। उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग बताएंगे कि अपने फराटा फ़ैन को किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो हमारे पास एक फराटा फ़ैन आया है जो कि वो चलते चलते वो जाम हो जा रहा है। तो आज की वीडियो में हम लोग इसी को दिखाने वाले हैं और पूरी वीडियो प्रैक्टिकली होने वाली है हमारी। तो किस तरीके से इस फराटा फ़ैन को हम ठीक करेंगे, तो चलिए आइए वीडियो में हम आपको दिखाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कोई भी जवाब हो तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे पास जो ये फ़ैन है देख सकते हैं, इसमें कस्टमर का डिमांड है कि ये चलते चलते ये फ़ैन जाम हो जा रहा है। तो इसे आज हम ठीक करने वाले हैं। किस तरीके से ठीक करेंगे वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए पहले इसे हम लाइन में लगा कर टेस्ट करते हैं और देखते हैं किस तरीके से फ़ैन चल रहा है। तो चलिए लाइन में टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने सामने वाली जाली को निकाल लिया है और यहाँ पे हाथ से डुलाने पे बहुत ही ज़्यादा फ्री चल रहा है। तो इसे हम लाइट में लगा के देखेंगे, देखते हैं किस तरीके से परफॉर्म करता है ये फ़ैन। तो यहाँ पे हम इसको लाइट में लगा लिए हैं और देख सकते हैं यहाँ पे ये चल रहा है। देख सकते हैं चलते चलते ये रुक गया है और ये जाम हो गया है, अब ये चल नहीं रहा है। तो एक बार फिर से इसे हम लाइट में लगा के देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जाम हो गया है और फिर से एक बार ये चालू हो गया है, देख सकते हैं। और ये फिर से जो है कि एक बार ये जाम हो गया है। तो इसके ढक्कन को हम पहले खोल लेते हैं। यहाँ पे हम जो इसके ढक्कन की स्क्रू को खोल लेते हैं, उसके बाद हम इसमें देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे स्क्रू इसके काफ़ी पुराने हो गए हैं, तो इसको खोल लेते हैं हम। तो यहाँ पे हमने तीनों स्क्रू को खोल लिया है, देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे हम इसको दिखा दे रहे हैं सामने से आप, तो देख सकते हैं पीछे से कुछ इस टाइप का हाल है। यहाँ पे इसके कनेक्शन वगैरह हुए हैं। तो इसके हम जो है वायरिंग जो भी हुआ है इसको हम छुड़ा लेते हैं वायर स्विच से, और इसके बोल्ट को भी खोल लेते हैं। तो चलिए इसके बोल्ट को खोल लेते हैं, उसके बाद हम आगे दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे हम इसके कनेक्शन को छुड़ा लेते हैं स्विच से, यहाँ पे इसके बोल्ट भी खोल लेते हैं, उसके बाद हम इसको दिखाते हैं आपको। यहाँ पे ये वायरिंग देख सकते हैं आप। तो चलिए इसको खोल लेते हैं ढक्कन को।
तो यहाँ पे हमने कनेक्शन को छटका लिया है और इसके बोल्ट तीनों जो है हमने खोल के निकाल लिया है। अब हम इसके बॉडी को अलग करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्री चल रहा है अभी, तो इसके बॉडी को हम अलग कर ले रहे हैं। और यहाँ पे हम बॉडी को बहुत ही सावधानी से निकालेंगे इसके ढक्कन को, क्योंकि बहुत ही कमज़ोर होता है इसके ढक्कन। तो चलिए इसके ढक्कन को हम निकाल लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आगे आपको। तो यहाँ पे हमने कॉयल को जो है बॉडी से अलग कर लिया इसकी स्टेटर को, देख सकते हैं। और ये कॉयल अभी नया है, देख सकते हैं। तो कॉयल को भी हमने टेस्ट किया था, ये कॉयल बिल्कुल सही है अभी। और इसके पेपर आप ध्यान से देखेंगे तो थोड़ा यहाँ पे जल गया है, जो कि रोटर जो यहाँ पे ठीक तरीके से नहीं चल रहा था, जो कि रगड़ के चल रहा था, जिसके कारण इसमें जो है कि ये जल गया है। तो उसको भी अभी हम ठीक कर लेंगे। यहाँ पे ये कॉयल में थोड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि ये कॉयल जो है बैंडिंग किसी इलेक्ट्रीशियन के द्वारा किया गया था अभी जल्दी में, जो कि कस्टमर का डिमांड था। और इसमें थोड़ा प्रॉब्लम है कि ये रोटर जो कि पूरे तरीके से फ्री नहीं निकल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे कॉयल जो है पकड़ ले रहा है। तो हमने इसको थोड़ा सावधानी से निकाला है। तो आप लोग भी कभी भी इस तरीके से काम करें तो इसको थोड़ा सावधानी से निकालें, क्योंकि ये कट ना लग पाए, क्योंकि इसकी जो बैंडिंग है वो एल्युमिनियम के बैंडिंग है। तो यहाँ पे हम इसको जो है रोटर के और इसके जो है कैबिनेट को अलग कर लिए हैं। यहाँ पे हम डुला रहे हैं तो ये फ्री तो चल रहा है, लेकिन इसमें हमारा सॉफ्ट का प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले इसके बैरिंग को निकालेंगे। तो चलिए इसके बैरिंग को निकालते हैं और उसके बाद दिखाते हैं आपको आगे हम कि इसमें क्या कमी है। तो यहाँ पे हमने इसकी बैरिंग को निकालने की कोशिश किया और ये इसका जो है देख सकते हैं पीछे के बॉडी ये क्रैक हो गया, जो कि देख सकते हैं टूट गया है क्रैक होके। और ये पहले से ये क्रैक था, आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं इसमें जो है कि किसी इलेक्ट्रीशियन के द्वारा ये पहले इसके जो है फिटिंग किया गया था, जो कि ये देख सकते हैं ये क्रैक हो गया है। इसमें एमसील लगाया गया था जो कि इसमें नहीं चल पाया और इसमें बैरिंग निकालते समय ये ब्रेक हो गया। तो आप लोग भी कभी भी बैरिंग निकालें तो सावधानी से निकालें, क्योंकि इसमें जो है कंपनी का जो बॉडी है वो कंपनी का बॉडी नहीं था। इसमें अलग से किसी इलेक्ट्रीशियन ने इसमें अलग से एक बॉडी लगाया हुआ था, तो वो फिटिंग करने के दौरान में वो जो है ब्रेक हो गया है और इसके बॉडी जो है बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होते हैं। तो सावधानी से कभी भी आप लगाइएगा। यहाँ पे ये बैरिंग देख सकते हैं जो कि छः हज़ार है, तो इसके बैरिंग हमने दोनों निकाल लिए हैं और इसी बैरिंग को इसमें हम फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हम दोनों बैरिंग नया लगाएंगे क्योंकि बैरिंग इसका जो है ख़राब है। तो यहाँ पे अभी ये बैरिंग तो फ्री बैठ रहा है, इसमें हम चर मारेंगे ताकि हमारा बैरिंग पूरी तरीके से टाइट बैठे। तो यहाँ पे हमारे पास ये दूसरा ढक्कन है, देख सकते हैं, जो कि दूसरा बॉडी हम इसमें लगाएंगे। हालांकि ये भी बहुत ही कमज़ोर है, तो हम इसे थोड़ा सावधानी से बैठाने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही हल्के होते हैं, ज़रा भी इसमें जो है कि ठोकर लगने पे ये क्रैक हो जाते हैं। तो चलिए इसको फिटिंग करते हैं और दिखाते हैं आपको। यहाँ पे ये पुराना वाला देख सकते हैं ये सेट, जो कि सेम साइज़ का है। तो यहाँ पे हम इसी को लगाएंगे क्योंकि इसमें सेम साइज़ का ही चलेगा और कोई दूसरा साइज़ में नहीं फिटिंग होगा।
तो चलिए इसमें हम फिटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे ये बैरिंग देख सकते हैं जो कि छः हज़ार लगा हुआ था, तो इसी को हम यूज करेंगे इसमें। और ये बैरिंग देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल फ्री तरीके से बैठ रहा है, जो कि फ्री तरीके से नहीं बैठना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक हम ये पुराना वाला सेट लगाएंगे इसमें, क्योंकि पुराना वाला सेट ये मजबूत है, तो इसको हम आगे वाले पोर्शन पे लगाएंगे। और ये हमारे पीछे का सेट है, तो इसमें हम पहले रोटर में हम देख लेते हैं और इसमें हम चेयर भी मारेंगे। तो चलिए इसमें बैरिंग को फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे हम बॉडी में बैरिंग को फिटिंग करने से पहले हम इसमें ग्रीस डाल लेंगे, क्योंकि इसमें जो है ग्रीस नहीं पड़ा हुआ है। और कभी भी आप लोग बैरिंग फिटिंग करें तो उसको एक बार जो है वार्सल को चेक कर लें, क्योंकि ग्रीस जो है इसमें भर के कभी नहीं आता है और आता भी है तो बहुत कम होता है। तो इस बात का हमेशा ध्यान दें, कभी भी बैरिंग नया लगाएं तो उसमें एक बार जो है वार्सल को खोल लें और चेक कर लें कि उसमें ग्रीस है कि नहीं। अगर नहीं है तो उसमें ग्रीस अवश्य डालें, क्योंकि अगर ग्रीस नहीं डालेंगे तो फ़ैन आपका जो है जाम हो जाएगा, चलते चलते ग्रीस सूख जाएगा तो बैरिंग आपकी ख़राब हो जाएगी। तो हमने यहाँ पे ग्रीस डाल लिया और इसमें हम बॉडी को फिट कर लेंगे। यहाँ पे अच्छे तरीके से देखते हैं कि हमारा अच्छी तरीके से फिटिंग होता है कि नहीं। तो यहाँ पे हम कायदे से अच्छी तरीके से बैठा लेंगे और इसके ऊपर वाले बैरिंग को बैठा लेते हैं। तो चलिए इसको फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद आगे आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने जो है बॉडी में एक बैरिंग को फिटिंग कर लिया अच्छी तरीके से, और यहाँ आगे वाले जो है कि शॉर्ट में भी हमने बैरिंग फिटिंग कर लिया है। तो चलिए अब इसको फिटिंग करते हैं। तो फिटिंग करने से पहले मैं बता दूं कि कभी भी बैरिंग अगर आप लोग फिटिंग करते हैं तो उसमें इस बात का हमेशा ध्यान दें कि बैरिंग कभी भी हमारा फ्री नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि अगर बैरिंग फ्री बैठेगा तो समझ लीजिए कि आपका शाफ्ट जो है कट गया है। तो इस बात का ध्यान दें, अगर आपका शाफ्ट कट जाए तो उसमें चर मार ले, किसी फाइल या छीनी के ज़रिए आप उसमें चर मार सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपका फ़ैन कभी भी जो है चलेगा नहीं सही, उसमें आवाज़ करेगा और आपका फ़ैन पकड़ लेगा, क्योंकि इस फ़ैन में यही प्रॉब्लम था और इसी के कारण जो है ये फ़ैन चलते चलते रुक जा रहा था और अलग तरीके की आवाज़ भी आ रहे थे। तो जिसके कारण हमने इसमें जो है कि चर मारा है और यहाँ पर हम इसके आगे वाले बॉडी को फिटिंग कर लेते हैं। हालांकि वो सभी चीज़ें मैं आपको नहीं दिखा पाया, जैसा कि आपको पता है एक हाथ से दो काम नहीं हो सकता है। तो उस चीज़ को मैं कभी दूसरी वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से इसमें चेयर मारते हैं और किस तरीके से इसमें हम बैरिंग को फिटिंग करते हैं। फ़िलहाल हम इस फ़ैन को फिटिंग करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं तीनों होल को हम बराबर सेंटर में मिलाएंगे उस सेंटर से, ताकि हमारा बोल्ट अच्छे तरीके से लगे। तो यहाँ पे हमने बोल्ट को अच्छी तरीके से लगा लिया है, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे। अब हम इसे जो है ब्लेड लगाएंगे, हालांकि हमारा फ़ैन बिल्कुल फ्री है। तो चलिए इसको ब्लेड लगा के उसके बाद टेस्ट करते हैं, देखते हैं किस तरीके से हमारा चलता है। तो यहाँ पे हम इसके जो है कि नट को पूरी तरीके से ढील कर लेंगे। यहाँ पे हम घाट में बैठाएंगे। तो यहाँ पे हम इसके घाट को देख लेते हैं। तो यहाँ पे इसके घाट है, तो इसी में हम इसको फिटिंग कर लेते हैं।
यहाँ पे। तो चलिए इसको हम इसके अंदर लगा लेते हैं शाफ्ट के। तो इसके जो है नट को हमने पूरी तरीके से ढील कर लिया ताकि बैठने में किसी तरीके का प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे हम इसे बैठा लेते हैं अच्छी तरीके से। उसके बाद हम इसको जो है टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे चलिए हम इसको अच्छे तरीके से बैठा लेते हैं। यहाँ पे नट को हम और लूज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने बैठा लिया और हमारा फ़ैन देख सकते हैं बिल्कुल फ्री है, जो कि बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है। अब हम इसे टेस्ट करेंगे। तो चलिए इसके कनेक्शन को कर लेते हैं, उसके बाद हम टेस्ट करते हैं। यहाँ पे हम इसको देख सकते हैं, यहाँ पे ये इसके कनेक्शन जो कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दो हरा और दो पीला वायर है। तो एक हरा और एक पीला को हम इसमें न्यूट्रल बनाएंगे और हमारा यहाँ पे पीला वाला जो है जिस पे हमारा ये सीधा चलेगा। तो यहाँ पे दोनों को हम कैपेसिटर के वायर को जोड़ेंगे। तो चलिए इसके कनेक्शन को जोड़ लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आपको किस तरीके से हमने जोड़ा है। तो यहाँ पे हमने कनेक्शन के वायर को जोड़ लिया है, देख सकते हैं यहाँ पे एक हम पीला पे और एक हम जो कि न्यूट्रल हमारा जो कि देख सकते हैं लाल और हरा वायर है, जो पीला और हमारा हरा वायर है उस पर टेस्ट करेंगे। इसमें हमने फोर का ये कंडेंसर लगा हुआ है। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं। यहाँ पर हम इसके वायर को पहले हम सबसे पहले हम सीरीज में टेस्ट करेंगे, क्योंकि कभी भी हम किसी भी चीज़ को बनाएं तो हमें पहले सीरीज में टेस्ट करना चाहिए। तो यहाँ पे हम इसके छुआ के चेक कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम इसको छुआ रहे हैं, लेकिन हमारा फ़ैन नहीं चल रहा है। देख सकते हैं हमने यहाँ पे सीरीज में लगाया हुआ है। तो चलिए इसको हम एक बार डायरेक्ट लगा के देखते हैं, क्योंकि वायरिंग अभी नया है तो इसमें थोड़ा अभी टाइम लगेगा इसको थोड़ा पूरी तरीके से फ्री होने में। तो चलिए इसके डायरेक्ट लगा के देखते हैं। तो यहाँ पे हमने इसके कनेक्शन कर दिए हैं और इसके वायर को हम लगा के चेक करते हैं। इसके कनेक्शन देख सकते हैं आप किस तरीके से हमने किया है। यहाँ पे एक न्यूट्रल को हमने यहाँ पे डायरेक्ट जोड़ दिया है और यहाँ पे एक जो जिस पे हमारा येलो पे हमारा सीधा चलेगा तो उससे हमने एक वायर लेके स्विच से कनेक्शन कर दिया है, क्योंकि हमारा ये स्विच से रहेगा। तो चलिए अब इसको हम टेस्ट करते हैं लाइट में लगा के और देखते हैं चलता है कि नहीं प्रॉपर तरीके से। तो यहाँ पे हमने इसको ऑन कर दिया है यहाँ पे, और ये बिल्कुल फर्स्ट क्लास का हमारा ये फ़ैन चल रहा है, देख सकते हैं, और कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है यहाँ पे, देख सकते हैं। तो इसको जो है हमने यहाँ पे बंद किया है, फिर से एक बार हम चालू कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल फ्री तरीके से चल रहा है। तो आप लोगों ने देखा हमने इसमें किस तरीके से इस फ़ैन को जो आने वाले कमी को ठीक किया है। तो आप लोग भी इस तरीके से अपने घर पे ही इस फ़ैन को ठीक कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी गई वीडियो में जानकारी पसंद आई होगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।